क्रिशी कानून को लेकर देश भर में विपक्ष ने जमकर सियासी रूटिया से की विपक्ष ने किसानों को भड़काया इसके बाद देश भर में केंदर के क्रिशी कानून के खिलाब डेर साल तक किसानों ने आंदोलन किया दिल्ली से सटे बॉर्डर पर किसान सालों तक बैठे रहे और केंदर सरकार के खिलाप प्रदर्शन करते रहे किसान अंदोलन के अगवा भारती किसान यूनियन के निता राकेश टिकैट थे जिनको विपक्ष का समर्थन मिला हुआ था टिकैट बार बार किसानों को उकसा रहे थे वहीं किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए कि इंदर सरकार ने किर्शी बिल वापस ले लिया किर्शी बिल वापस लेने को लेकर जहां किसान अपनी जीत और सरकार की हार मान रहे थे वहीं अब चौकाने वाले खुलासे सामने आ रहे हैं अब जो खबर आई है वो राकेश टिकैट के लिए बड़ा जटका है दरसल केंदर सरकार की तीन करशी कानूनों को लेकर सुप्रेम कोर्ट की पैनल ने बड़ा दावा किया है रिपोर्ट में कहा गया है कि 86 फीजदी किसान संगठन सरकार के करशी कानून से खुश थे ये किसान संगठन करीब 3 करोड किसानों का प्रतिनिध्य तो कर रहे थे दरसल सुप्रेम कोर्ट ने कि आजका पर सुनवाई करते हुए जनवली 2021 में तीनो करशी कानूनों की जमीनी हकीकत जानने के लिए एक कमेटी का गठन किया था इस कमेटी में करशी अर्थशास्तियों को शामिल किया गया था एक रिपोर्ट के मताविक कमेटी ने मार्च 2021 में अपने रिपोर्ट सेल बंद लिफापे में सुप्रेम कोर्ट को सौपी थी रिपोर्ट में सरकार को कृष्री कानून से जुड़े सुझाओ भी दिये गया है कमेटी ने जो रुपोर्ट सुप्रेम कोर्ट को सौपी है उसमें कहा गया है कि फसल खरीदी और अने विवास उलजाने के लिए एक व्यकल्पिक विवस्ता की जरूरत है कमेटी ने सुझा दिया कि इसके लिए किसान अदालत जैसा निकाय बनाया जा सकता है कमेटी ने ये भी कहा है कि करशी के बुनियादी धाचे को सुधारने के लिए एक बॉडी बनाने की जरूरत है वहीं ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि ये रिपोर्ट जल्द ही सारजनिक हो सकती है वहीं दूसरी तरह प्राकेश टिकैट दावा करते आ रहे हैं कि ये बिल किसान विरूधी है लेकिन रिपोर्ट सामने आने के बाद अब टिकैट के दाओ की पोल भी खुल गई है अलाकि टिकैट अब पूरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने पिछले साल गुरुनानक देव की जैनती 19 नुवंबर को इन कानूनों को रद करने का एलान किया था पीम के क्रिशिकानून रद करने की घोशना के बाद दिसंबर 2021 में किसान संगठनों और सरकार के बीच अंतिम दौर की बादचीत में कई मुद्दों पर सहमती बनी थी इनमें MSP तै करने पर कमेटी बनाने, बृत किसानों को मुआफजा देने और किसानों पर आंदोलन के दौरान लगे मुकदमें हटाने पर सहमती बनी थी बीरो रिपोर्ट, OMS News और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं